हेलो गर्ल्स, मैं हूँ डॉक्टर Sweta Vyas, सहायक आचार्य गृह विज्ञान, राजकीय मीरा कन्या महाविद्यालय, उदयपुर, राजस्थान। और हम पढ़ रहे थे community health and family welfare, और उसी कड़ी में हमने तीन यूनिट पूरे कर लिए थे। आपने इससे पहले कम्युनिटी क्या होता है, कम्युनिटी के प्रोग्राम्स क्या होता है, हेल्थ प्रोग्राम्स क्या हैं, कैसे सिखाया जाता है, ये सब सीख चुके हैं। क्या डिजीज़ेज़ होती हैं, क्या इम्यूनाइजेशन शेड्यूल होता है, ये भी अब आपको पता चल गया है। अब हम थर्ड यूनिट में, फोर्थ यूनिट में एंटर कर रहे हैं। फोर्थ यूनिट में हम वुमेन हेल्थ के ऊपर चल रहे हैं, जिसमें सबसे पहले जो हम टॉपिक ले रहे हैं वो है मानव प्रजनन तंत्र या ह्यूमन रिप्रोडक्टिव सिस्टम। और इसमें आज हम पढ़ने वाले हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, क्योंकि मेन जो प्रेगनेंसी के बारे में हम पढ़ते हैं और जो कि वुमेन हेल्थ का सबसे इम्पोर्टेंट आस्पेक्ट भी है, तो इसको हम इसके अंदर एक बार इंट्रोडक्शन के लिए इसको हम पढ़ेंगे, जिससे कि आपको आगे की चीज़ें समझ में आ जाएं। यूँ तो आपने टेंथ क्लास में पढ़ रखा है काफ़ी इसके बारे में, लेकिन फिर भी हम आगे अब इसको रिवाइज़ करते हैं। तो रिप्रोडक्शन या प्रजनन क्या है कि जिस प्रक्रम द्वारा जीव अपनी संख्या में वृद्धि करते हैं उसे हम प्रजनन कहते हैं। जीवों के प्रजनन में भाग लेने वाले अंगों को प्रजनन अंग कहते हैं और एक जीव के सभी प्रजनन अंगों को सम्मिलित रूप से प्रजनन तंत्र कहते हैं। ये एक डेफिनेशन है जो कि आपको क्लियर कर देती है कि हम क्या पढ़ने जा रहे हैं। अब जो मानव है यानी कि ह्यूमन रिप्रोडक्टिव सिस्टम हम पढ़ने जा रहे हैं, तो उसके अंदर मानव जो है एक लिंगी प्राणी है, यानी कि नर और मादा लिंग अलग-अलग जीवों में पाए जाते हैं। और जो जीव केवल शुक्राणु उत्पन्न करते हैं उन्हें नर कहते हैं, और जिन जीवों से केवल अंडाणु की उत्पत्ति होती है उन्हें मादा कहते हैं। तो इस तरह से आपको पता चल रहा है। अब हम आ रहे हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम या स्त्री जनन तंत्र के ऊपर। तो स्त्री जनन तंत्र जो है दो भागों में हम उसको पढ़ते हैं, क्योंकि अलग-अलग है इसका सिस्टम, बाह्य प्रजनन अंग और आंतरिक प्रजनन अंग। जो बाह्य प्रजनन अंग है वो शरीर के बाहर की तरफ होते हैं और दिखाई देते हैं, जबकि आंतरिक प्रजनन अंग जो है वो दिखाई नहीं देते, लेकिन मेन जो रिप्रोडक्शन का काम है वो आंतरिक प्रजनन अंग ही करते हैं। तो बाह्य प्रजनन अंग का रिप्रोडक्शन में ऐसा रोल नहीं है, बस ये हेल्पिंग है एक तरह से, तो इसलिए मैं आप इनके नाम बता देती हूँ। ये इनमें बाहर की तरफ होते हैं भगोष्ठ, लघु और बृहत, दो तरह के होते हैं। और इनमें रक्त कोशिकाएं अधिक होती है, ये मोटे होते हैं। और इनमें जो बाहर वाला होता है उसके अंदर वसा अधिक होती है, लेकिन जो आंतरिक पोर्शन है उसमें यानी कि जो माइनोरा है उसके अंदर वसीय तंतु अधिक नहीं होते हैं और रक्त कोशिकाएं अधिक होती हैं।
और स्पर्श संवेदनशीलता भी अधिक होती है। और बार्थोलिन ग्रंथियाँ एक ग्लैंड्स हैं जो कि संख्या में दो होती हैं और ये वृहद प्रकोष्ठों के अंदर ऊपर की ओर स्थित होते हैं और इनसे स्राव निकलता है जो कि जो पोर्शन है, योनि मार्ग है, उसको गीला रखता है। ये प्रोटेक्ट करता है, कीटाणुनाशक होता है और ये जो क्षारीय जो स्राव होता है, ये अम्लीय स्राव को नष्ट कर देता है क्योंकि अम्ल जो है शुक्राणुनाशक भी होता है। फिर है भगशेफ जो कि चेतना शक्ति जिसमें बहुत अधिक होती है और फिर उसके बाद में मूत्र छिद्र होता है, लेकिन वो रिप्रोडक्टिव सिस्टम से रिलेटेड नहीं है। देन आते हैं हम आंतरिक प्रजनन अंग पे, क्योंकि आपको नाम तो एटलीस्ट याद होने चाहिए, इसलिए मैं इसमें नाम डाल रही हूँ आपके, आपको फिर और अब मन इसको बार बार पढ़ेंगे तो आपको याद आ जाएगा। तो इसमें सबसे पहले आता हाइमन या योनिच्छद, जहाँ से कि रिप्रोडक्शन सिस्टम का स्टार्टिंग है। ये एक पतली झिल्ली जैसा आवरण है जो कि योनि मार्ग पर स्थित रहता है और ये ऐसे ही प्रोटेक्शन के लिए होता है स्टार्टिंग में। फिर इसके बाद होता है वेजाइना, जो कि एक पेशीय नलाकार भाग है और गर्भाशय से जुड़ा हुआ रहता है, इसका भी डिटेल हम पढ़ेंगे। फिर यूट्रस जो कि मेन पोर्शन है जहाँ से कि रिप्रोडक्टिव सिस्टम स्टार्ट होता है एक्चुअली, जहाँ पर कि शिशु का पालन पोषण भी होता है, जिसमें ग्रोथ होती है उसकी। और इसको हम दो पार्ट्स में बांटेंगे आगे, गर्भाशय ग्रीवा और गर्भाशय शरीर। फिर ओविडक्ट या अंडवाहिनी या फेलोपियन ट्यूब्स, इसको कई नामों से हम जानते हैं, डिम्ब ग्रंथियाँ भी कहते हैं, क्योंकि ये ग्लैंड भी है और डिम्ब को यानी कि अंडे को उत्पन्न भी करती हैं और रखती भी हैं। और इसके भी चार पार्ट्स हैं, इन्फंडिबुलम, एम्प्यूला, इस्थमस और इंटरस्टिशियल, इनको भी हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे। फिर आता है ओवरी, जहाँ पर कि एग का प्रोडक्शन प्रोडक्शन होता है। अब ये हम इनको डिटेल में पढ़ते हैं, जैसे कि योनिच्छद है, ये जैसा कि मैंने बताया पतली महीन झिल्ली जैसा आवरण है जो योनि मार्ग पर स्थित होता है और ये छोटे मोटे झटके या प्रसव के समय ये टूट जाता है और अलग हो जाता है। फिर आता है योनि, जो कि एक पेशी नलाकार भाग है जो कि गर्भाशय से जुड़ा है और नीचे का भाग जो संकीर्ण होता है और ऊपर जाकर के चौड़ा हो जाता है और इनके संकुचन और जो विमोचन का कार्य है वो मांसपेशियों द्वारा किया जाता है और कोई ग्लैंड इसमें नहीं होती है। इसके अंदर एक श्लेष्मा झिल्ली ढकी रहती है और जिससे कि स्राव निकलता रहता है, जो इसे प्रोटेक्ट करता है और गीला रखता है। ड्राई होने पर फ्रिक्शन की वजह से डैमेज का डर रहता है।
ये स्राव जनरली अम्लीय होता है, जिससे कि कीटाणु उसके अंदर उत्पन्न ना होने पाए, क्योंकि ये एक सॉफ्ट पोर्शन है तो कीटाणु के उत्पन्न होने का और बहुत खतरा रहता है, तो जीवाणुओं से रक्षा करने के लिए ये अम्लीय स्राव निकलता है। इसका मुख्य कार्य शिशु प्रसव है, यहीं से प्रसव होता है, मासिक चक्र भी यहीं से ही है और जो कंसेप्शन कंसीव करने की क्रिया है वो भी यहीं से होती है। योनि मार्ग की मांसपेशियां आवश्यकता अनुसार फैल जाती है और सिकुड़ कर पूर्वावस्था में भी आ जाती हैं। इसमें बहुत सारी ब्लड वेसल्स होती हैं, लिम्फ होता है और और नाड़ियाँ यानी कि नर्व्स का जाल फैला रहता है। अब आते हैं हम गर्भाशय के ऊपर। गर्भाशय जो है, जिसको हम यूट्रस कह रहे हैं, ये नाशपाती के आकार का होता है। एक खोखला अंग है जिसके अंदर, क्योंकि इसको बेबी को कैरी करना होता है, तो यो योनि मार्ग के भीतरी भाग पर जो गर्भाशय होता है उसका संकीर्ण भाग लगभग तीन इंच लंबा, दो इंच चौड़ा और एक इंच मोटा होता है। ज़्यादा बड़ा नहीं है, लेकिन ये फ्लेक्सिबल होता है। इसके दोनों ओर मूत्राशय और मलाशय स्थित होता है और गर्भाशय की जो संरचना है वो लचीले तंतुओं और पेशियों की बनी होती है और इसमें सिकुड़ने और आ, मतलब फ्लैक्शन और वापस कॉन्ट्रैक्ट होने की बहुत अच्छी कैपेसिटी होती है, बहुत हद तक ये फैल सकता है। इसकी दीवारों का निर्माण तीन प्रकार के स्तरों से होता है। जो सबसे ऊपरी स्तर है मोटी झिल्ली का बना हुआ है, जिसे बाह्य स्तर कहते हैं, ये पेरिटोनियल कवरिंग कहा जाता है। फिर है मध्य स्तर मायोमेट्रियम, ये मांसपेशियों का बना होता है जो उसको स्ट्रॉन्ग बनाता है और अंदर की श्लेष्मिक है जो कि उसका सरफेस बनाती है, उसको अंतःस्तर या एंडोमेट्रियम कहते हैं। और इस स्तर में बहुत सारी ग्रंथियां होती है जिनसे कि चिकना तरल पदार्थ निकलता रहता है, जिससे कि भीतरी भाग जो है नम बना रहता है। फिर अब हम इसको दो भागों में बांटते हैं इसको और पढ़ने के लिए। तो एक तो है गर्भाशय ग्रीवा और एक गर्भाशय शरीर, जिसको ग्रीवा को हम सर्विक्स कहते हैं और शरीर यानी बॉडी या कॉर्पस कहते हैं। अब ग्रीवा जो आगे की ओर योनि में परिवर्तित होती है और निचला छिद्र इसी में खुलता है। ये आप डायग्राम को देख करके और आपको पहचान जाएंगे और याद भी आ जाएगा, आपने पहले पढ़ भी रखा है। तो ये जो बीच में बना हुआ है ट्रायंगल सा, ये है यूट्रस। इसका ऊपर का जो पोर्शन है वो फंडस कहलाता है और जो नीचे का पोर्शन है जो ग्रीवा जिसको हम कहते हैं वो है सर्विक्स, ठीक है। और ये वजाइना से जुड़ा हुआ है। अब आप देख सकते हैं जो इसका इनर पोर्शन है एंडोमेट्रियम है, जिससे कि ये सब श्लेष्मा वगैरह निकलती। जो में बीच का जो मांसल पोर्शन है वो मायोमेट्रियम है और ये जो मायोमेट्रियम है ये जुड़ा हुआ है ओवरी से, जिस किसके द्वारा जुड़ा हुआ है, ओवेरियन लिगामेंट के द्वारा जुड़ा हुआ है। और ये जो ऊपर की तरफ आपको गुच्छे जैसा दिखाई दे रहा है ये फिम्ब्री है, जो कि आपकी फेलोपियन ट्यूब का आगे वाला हिस्सा है। जो आगे आप पढ़ेंगे कि जो ओवरी से जो एग निकलता है वो फिम्ब्री के थ्रू कैरी होकर के और फेलोपियन ट्यूब के अंदर से पास होता हुआ यूट्रस में जाता है। तो इस तरह से डायग्राम से आपको क्लियर हो गया होगा। फिर हम इसको और डिटेल पढ़ते हैं।
गर्भाशय का प्रमुख कार्य निषेचित अंडाणुओं को भ्रूण परिवर्धन हेतु उचित स्थान प्रदान करना है। और गर्भाशय ग्रीवा को हम और हम इसके बारे में पढ़ ही चुके हैं, फिर भी आप इसको और भी डिटेल में पढ़ने के लिए इसको फिर से पढ़ सकते हैं। जैसे कि गर्भाशय ग्रीवा जो है वो सर्विक्स कहलाती है, जो संकीर्ण होती है। फिर बीच का जो पोर्शन है जिसको बॉडी कहा जाता है या कॉर्पस कहा जाता है। सबसे ऊपर का जो शिखा का पार्ट है जहाँ बंद होता है वहाँ फंडस कहलाता है। दोनों तरफ अंडवाहिनी है जो कि अंडाशय तक जाती है, जिसके द्वारा अंडक गर्भाशय तक सुरक्षित पहुँचता है। अब जो गर्भाशय शरीर है इसका मुख्य कार्य मासिक चक्र का है और फीटस को रखने का कार्य है। तो मासिक चक्र से पूर्व के सप्ताह में गर्भाशय फूल जाता है, इसमें काफ़ी ब्लड सर्कुलेशन भी बढ़ जाता है, मस्कुलर हो जाता है, आकार में दोगुना हो जाता है, क्योंकि ये बेबी के लिए अपने आप को तैयार करता है। फिर मासिक चक्र के समाप्त होने पर ये कम हो जाता है और गर्भाशय में प्रत्येक माह एक अंडक परिपक्व होकर अंडाशय में पहुंचता है और अंडाशय के एक सिरे पर एक बार अंडक बाहर निकलता है और नलिका की भीतरी गति द्वारा गर्भाशय में पहुंचा दिया जाता है। इस अंडक का शुक्राणु के साथ मेल होने पर गर्भ हो जाता है और इस भ्रूण की स्थापना के लिए गर्भाशय स्थान बनाता है और उसका पोषण भी करता है। जब समय पूर्ण हो जाता है गर्भावस्था का, यानी कि शिशु परिपक्व हो जाता है, तब गर्भाशय की मांसपेशियों का संकुचन और विस्तारण प्रक्रिया के द्वारा शिशु जन्म में सहायता भी देता है। तो आप देखते हैं कि ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अब ये जो इसके अंदर जो होती है छोटी-छोटी मांसपेशीय नलिकाएं होती है जो गर्भाशय के ऊपर के भाग के दोनों सिरों पर पाई जाती है। अंडवाहिनी जो है ये गर्भाशय को अंडाशय से संयुक्त करने वाली दो नलिकाएं हैं और ये जो है इसका एक सिरा गर्भाशय से और दूसरा अंडाशय को जोड़ता है। प्रत्येक की लंबाई चार से पाँच इंच होती है। अंडवाहिनी को हमने पहले भी पढ़ा था कि चार भागों में विभक्त किया जा सकता है। जैसे कि पहला जो है वायु कोष्ठिका या इन्फंडिबुलम है। आप इस डायग्राम में देख सकते हैं इन्फंडिबुलम जो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पोर्शन है, जो चौड़ा पोर्शन है और जो कि ओवेरी से जुड़ा हुआ है। ये जो गोल पोर्शन है ये ओवेरी है और इससे जुड़ा हुआ है। और फिर जुड़ने के बाद में यहाँ से ये तुम्बिका, तुम्बे के आकार के होने के कारण इसका नाम तुम्बिका है और ये कहलाता है एम्प्यूला जिसको हम बोल रहे हैं। फिर है इस्थमस यानी संयोजक जो जोड़ने का काम करता है, किससे, यूट्रस से। और फिर आता है अंतराली यानी कि इंटरस्टिशियल, ये थोड़ा सा पोर्शन जो है छोटा सा वो इंटरस्टिशियल कहलाता है।
अब अंडाशय की तरफ आते हैं, ये भी एक काफ़ी इम्पॉर्टेंट ऑर्गन है। अंडाशय जो है वो गर्भाशय के बाहर की ओर कुछ दूरी पर एक एक डिंब ग्रंथि ग्रंथि होती है, यानी कि दो होती है ये दोनों साइड में। प्रत्येक अंडाशय की लंबाई एक इंच, चौड़ाई थ्री फोर्थ इंच और मोटाई तीन चार इंच होती है। इन अंडाशय का आकार बादाम के समान होता है और इसका मुख्य काम जो है अंडाणु का निर्माण करना और अंडवाहिनी तक पहुंचाना है। तो अंडाशय जो है स्त्री में शिशु के निर्माण संबंधी नियंत्रण रखता है, क्योंकि इससे हार्मोन का स्राव होता है, जैसे कि एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रोन आदि होता है। मासिक चक्र के बाद अंडाशय क्षीण हो जाता है और सिकुड़ने से एकदम झुर्रियाँ पड़ जाती है इसके अंदर। मासिक चक्र के बाद में डिंबोत्पादन क्षमता उस समय नहीं होती है। फिर परिपक्वता अवस्था प्राप्त कर लेने पर अंडाशय से हर माह एक अंडक का निर्माण होता है। यह अंडक बहुत जल्दी ग्राफियन फॉलिकल का रूप ले लेता है और विकसित होकर के अनेक परिवर्तन करता है और इसका जो तरल है वो फॉलिकल डिम्ब है, वो फॉलिकल डिम्ब ग्रंथि की कोशिकाओं को अनेक स्तरों में विभाजित कर देता है। एस्ट्रोजन का स्राव आरंभ हो जाता है और पूर्ण रूप से परिपक्व हो जाने पर ग्राफियन फॉलिकल जो है वो अंडाशय की सतह पर पहुंच जाता है। अंडाशय के भीतर तरल पदार्थ की मात्रा बढ़ जाती है और यह विस्तारित होकर के और अंडाशय की सतह से एक उभार या सिस्ट बनाता है। जैसे कि आप ये डायग्राम में देख सकते हैं कि डायग्राम में ये जो ओवरी में से एग जो उत्पन्न हुआ, ये कॉर्टेक्स की तरफ ये जा रहा है, ये बड़ा होता जा रहा है और फिर ये लास्ट में जहाँ पर फिम्ब्री है, यानी कि ये आपको जो छोटे-छोटे बालों जैसी संरचना दिख रही है, इसके पास आने पर ये इसकी जो वॉल है उसको फोड़ करके और इन्फंडिबुलम की तरफ चला जाता है और फिर यहाँ से ये यूट्रस की ओर चलने लगता है। ये जैसा कि मैं आपको अगली स्लाइड में दिखा रही हूँ कि ये दबाव के बढ़ने पर ही फट जाता है, बाहर निष्कासित हो जाता है, अंडवाहिनी में प्रवेश करता है और ये लगभग चौदहवें दिन होता है। तो मासिक चक्र के मध्य में से ये निकलता है और इस प्रक्रिया को डिंब क्षरण कहते हैं या ओव्यूलेशन कहते हैं। अगर ये इसी समय में शुक्राणु आ जाता है बॉडी में और वो उस निषेचन हो जाता है, दोनों का मेल हो जाता है, तो तब तो वो फीटस के रूप में डेवलप होता है और अगर नहीं हो पाता है, फर्टिलाइजेशन नहीं होता है, तो अगले मासिक चक्र के पहले ये शोषित हो जाता है, एब्जॉर्ब हो जाता है और इसको रजस्राव में निकल जाता है। अंडाशय के तीन कार्य होते हैं। पहला है डिंब का निर्माण, जो कि हम देख रहे हैं, दूसरा एस्ट्रोजन का निर्माण और तीसरा प्रोजेस्ट्रोन का निर्माण। अब इसका प्रभाव क्या पड़ता है गर्भाशय के ऊपर, हार्मोन किस तरह से काम करते हैं, देखिए इसमें तीन हार्मोन है। गोनेडोट्रोपिक हार्मोन जो कि पिट्यूटरी ग्लैंड से निकलने वाला हार्मोन है और ये रक्त के माध्यम से अंडाशय में पहुंचता है और हार्मोन निर्माण को नियंत्रित करता है और इसीलिए ये जनन ग्रंथि प्रेरक हार्मोन भी कहलाता है।
ये यूटिलाइजिंग हार्मोन, ल्यूटिनाइजिंग या हार्मोन या ल्यूटियोट्रॉपिक हार्मोन दोनों की सहायता उसको चाहिए होती है, जिससे कि ये फॉलिकल को परिवर्तन के लिए प्रेरित करता है। फिर है एस्ट्रोजन। एस्ट्रोजन जो है डिम्ब ग्रंथि में एस्ट्रोजन निर्माण का हार्मोन का जो निर्माण है वो तो बाल्यकाल से ही होने लगता है और ये निर्माण कार्य फॉलिकल में होता है, इसलिए इसको फॉलिकल हार्मोन कहा जाता है। इसके प्रभाव से जो स्त्री जननांग है वो विकसित होते हैं और प्यूबर्टी यानी कि यौवन आरंभ भी कहते हैं जिसको, कि जिस समय में रजस्राव शुरू होने वाला है, जो मासिक स्राव शुरू होने का समय होता है, उस समय में ये गौण लैंगिक लक्षण प्रकट होते हैं इसके कारण से। अब प्रोजेस्ट्रॉन, प्रोजेस्ट्रॉन जो है इसका निर्माण कॉर्पस ल्यूटियम में होता है और अंतर्गर्भाशय कला या एंडोमेट्रियम इसके कारण से मोटी और मखमली हो जाती है और निषेचित डिंब को ग्रहण करती है। इसी के कारण से मासिक चक्र रुक जाता है और प्रेगनेंसी की शुरुआत होती है। अब इस मासिक चक्र के कारण गर्भाशय में क्या परिवर्तन होते हैं, तो ये आप देखिए, गर्भाशय की ये वॉल दिखाई जा रही है, तो इसके अंदर शुरुआत में बिल्कुल छोटा सा दिख रही है इसकी जो श्लेष्मा है वो छोटा सा दिख रही है इसकी वॉल, क्योंकि इस समय में अपरिपक्व है जो फॉलिकल है वो। फिर साथ साथ ही चल रहा है ग्राफियन फॉलिकल, जो ऊपर की तरफ देखें तो एस्ट्रोजन के प्रभाव के कारण ये डेवलप होता है और ग्राफियन फॉलिकल में डेवलप हो गया है। फिर उसके बाद में वो लेयर उसकी फूट जाती है, एग निकल जाता है उसके अंदर से और प्रोजेस्ट्रॉन का स्राव शुरू हो जाता है। और इधर नीचे देखें तो जो गर्भाशय की जो वॉल है वो भी चौड़ी और मोटी होने लग जाती है। फिर जब प्रोजेस्ट्रॉन का स्राव शुरू हो जाता है तो मासिक चक्र रुक गया है, लेकिन अब अगर फिर भी फर्टिलाइजेशन नहीं होता है तो फिर क्या होता है, वापस से जो गर्भाशय की जो वॉल है वो उसका क्षरण शुरू हो जाता है, स्राव शुरू हो जाता है और जो जो आपका ग्राफिन फॉलिकल जो तैयार हुआ था ये भी आगे जाकर के छोटा हो जाता है। मासिक चक्र प्रारंभ होने से पहले, इसी को मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ, आपने पहले डायग्राम से देखा, अब मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ। मासिक चक्र प्रारंभ होने से पहले कॉर्पस ल्यूटियम का क्षरण क्षरण हो जाता है, यानी कि डिजनरेट हो जाता है और रक्त में प्रोजेस्ट्रॉन की मात्रा घट जाती है। इसके कारण एंडोमेट्रियम टूटने लगती है और स्राव कम हो जाने पर एफएसएच स्रावित होकर के और प्रोजेस्ट्रॉन के स्राव को उत्तेजित करता है और जिसके कारण से मासिक चक्र प्रारंभ हो जाता है। चार पाँच दिन के बाद एस्ट्रोजन का स्राव भी अधिक हो जाता है और एफएसएच कम हो जाता है।
अंडक जो है एस्ट्रोजन की सहायता से पूर्ण परिपक्व होकर के चौदहवें दिन ओव्यूलेशन हो जाता है और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन फटे हुए फॉलिकल को कॉर्पस ल्यूटियम में परिवर्तित कर देता है, जो कि प्रोजेस्ट्रॉन का स्राव करता है और इस तरह से ये हार्मोन एंडोमेट्रियम का विकास पूर्ण करता है। तो ये आपने पूरी तरह से पढ़ लिया, साइकिल भी पढ़ लिया और आपने हार्मोन्स के बारे में पढ़ लिया और ऑर्गन्स क्या क्या हैं ये भी पढ़ लिए। तो अगर आपको इसमें कुछ भी समझ में नहीं आया तो आप दोबारा पूछ सकते हैं और मैं फिर से आपको एक्सप्लेन कर सकती हूँ। नहीं तो आप इसको दो बार वीडियो को अच्छी तरह से देखें तो आपको और अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। Okay, thanks.